नमस्ते दोस्तों कैम्छो मजामा मैं संजे न्यूटरिस गार्ड़निंग एन व्लोग चैनल पर आपका स्वागत करता हूं यह देखिए मेरा कॉप्सकॉम का प्लांट और कितने अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है और कितना हैंदी प्लांट है तो आज मैं आपको कॉप्सक से मरगा फ्लावर भी बोलते हैं तो इसके बारे में आपको जन करेंगा कि इसकी सीड से किस तरह लगा सकते हैं कैसे प्लावरिंग करेंगा तो आप मेरे वीडियो में लाश्च तक सैम दहीं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के जाधी वीडियो शेयर करना मत पूलिएगा तो सबसे पहले आपको यह प्लांट दिखाता हूं और यह प्लांट मैंने सीड से ग्रो किया हुआ है और यह प्लांट 12 इच के पॉर्ट में लगा हुआ है और यह कलर आपको चार-पांच कलर आपको मिल जाएंगी जो मैंने देखे वो मैं आपको दिखा बताता हूं और नर्सरी में आप यह प्लांट लेने जाओगे तो जो इसकी हाइब्रिट वैला रहती है चोटा-चोटे प्लांट रहते है और यह फ्लावर बढ़े आते है तो वह प इस में सीड बनते है hi got a black black दिख रहे जिसके सीड है तो इस से आप प्लांट ग्रो कर सकते हो इस टाइम अभी सद्या चलते फिर ise के प्लांट रहते हो इसको करने के लिए तो चैबो देगी किसी अगमले में इस मीटी में हमारे नहीं रहे हैं तो यह कि एगर वेल र्याई में हमारे यही रहे है तो प्लानेट में क्या है कि गंबले में लगा हुआ हमारा पौदा है तो उसमें पानी रुखेगा और पानी रुखता है तो हमारा पौदा खराब हो जाता है इसकी जड़ ज्यादा अंदर तक इतनी फैलती नहीं है इसलिए इसको ज्यादा पानी नहीं चाहिए इसका जो रूष कि यह ररूट रहती है तो इसलिए पानी का हमें खाज ध्यान रखना हैивать देना है लोगी तो भीपासर बद्धा ब्ली चेक चाहिए नहीं ज्यादा गिली नहीं सुखी क्योंकि ज्यादा गिली रहेगी मिट्टी तो प्लांट आपका खराब होगा और ज्यादा सुखी रहेगी तो भी ये प्लांट खराब हो जाएगा जरूरी बात यह है कि अगर केली मिट्टी रहेगी तो प्लांट की जड़े खराब होगी और ज़दा सुखी मिट्टी होगी तो अपका प्लांट है बार-बार मुड़ जाएगा और लटक जाएगा तो ऐसे में क्या होगा कि आप चार पांच बार ऐसा होगा कि प्लांट को पानी की बहुत ज़्यादा कमी हो जाएगी तो प्लांट फिर कि अपनी जान ही निकाल देगा मतलब कि यह मर जाएगा खराब हो जाएगा फिर आप पानी डालो के तो कोई इसका फाइदा नहीं टैसा पी सर्दी में दोप इतनी ज्ज zyadah मिलती नहीं और यह गंले की मिटी है वह सुकती नहीं है मिटी तो इस तरह से आपे उन के ऑप को अलब करणानी है ऐसे मिटी तो आपका पौदा कभी खराब नहीं दुदा कि कहीं भी आपको इप वदा दिखे तो इस तरह से आप लिए आई देखे इस चोटे फोटी आपको दीखे रहे यह इसके सीड़ है कि यह दम पूरान एक घंबले में जो भी प्लांट लगा हुआ इसमें इस तरह से डाल दीजिए और मिट्टी पर रख दीजिए तो ऐसे आप इसको प्लांट को ग्रो कर सकते हैं अब सनलाइट की बारे में बात करूं इस प्लांट को आप ऐसी जगह पर रखना है यहां कम से कम दिन की चार गंटे की दूप मिले अच्छी सी डायरेक्शन लाइट मिलनी चाहिए इस टाइम इतनी ज्यादा दूप गिरती नहीं है इसलिए इसको डायरेक्शन लाइट में हमें रखना है जहां मॉर्निंग लगबग 7-8 बज़े सब भी सूरत निकलता हो तो अब से लेके 12 बज़े तक की दूप मिले है वैसे जगावे प्लेस कीजिए तो आपका प्लांट अच्छी ग्रोध करेगा यह देसी वाले में प्लांट काफी बड़े हो जाते अगर जमिल में लगा हुआ पोधा होता तो इससे भी बड़ी हाइट हो जाती है यह दिखे यह लगबग तिन साड़े से जादा हो गई इसकी हाइट तो मैं इसी तरह इस प्लांट की केर करता हूँ तो आपका कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछे और आपको मेरा वीडियो और इंफ्रमेशन अच्छे लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजे हमारे चैनल को स पूलिएगा तो आज के लिए इतना ही ओके फ्रेंड्स बाई